थाईलैंड में बना था उन्नीस सौ सत्तानवे में।
अच्छा, ठीक।
उन्नीस सौ सत्तानवे में तेईस साल पहले, तेईस चौबीस साल पहले BIMSTEC.
हाँ।
अच्छा, और इसके अंदर जो है, इसके अंदर है बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड। जो आ, वो जो चिकन नेक है, चिकन नेक के पार जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं India की, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, ये वहां पर प्रोजेक्ट बनाना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
दो प्रोजेक्ट्स हैं।
हम्म।
और उसके अलावा फिर आपने अंगूठों पे निशान लगाए उनके, दूसरी दो किलो चीनी इस वक्त तशवीशनाक सूरत हाल हमारी सरहदों पे है और बढ़ती चली जा रही है।
हाँ। चले मैं सही।
इनको उसके बारे में भी कुछ नहीं पता, उसमें बारे में भी मारिया they are totally clueless.
यहाँ डॉक्टर साहबा मसला ये है कि आज इस वक्त गरीब आदमी हाथ उठाकर बददुआएं दे रहा है कि कोई तो जुर्रत पैदा करो और किसी तरीके से हमें पंद्रह हज़ार में घर का चूल्हा, गरीब बच्चे के मुंह में रोटी, किसी को कोई खाने का सालन बनने की कोई गुंजाइश, किसी को बिजली का बिल देने की, पेट्रोल की कीमत अफोर्ड, लोग खुदकुशियाँ करने पे मजबूर हो रहे हैं।
लिहाजा ये जो बाकी बचे कुछ अठारह बीस करोड़ अवाम आम आदमी है, इनका अल्लाह ही मालिक है। इनकी गधा गाड़ियों को पेट्रोल चाहिए भी नहीं होता। चीनी फी किलो कीमत सत्रह रुपये इजाफा। अब यूटिलिटी स्टोर पे चीनी तकरीबन पचासी रुपये किलो दस्तियाब होगी। बीस रुपये किलो आटे का थैला मज़ीद यानी डेढ़ सौ रुपये महंगा कर दिया गया। यूँ बीस किलो का आटा नौ सौ पचास रुपये का हो गया।
आपने सबसे पहले घबराना नहीं है।
हेलो फ्रेंड्स, अपना हिंदुस्तान न्यूज में आपका स्वागत है। प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी दबाएं। Thank you friends.
अच्छा, इन्होंने क्या किया है कि सार्क को ख़त्म करके और एक अलग इन्होंने फोरम बनाने की कोशिश की है और उसका नाम इन्होंने रखा है।
हम्म।
ये फोरम तो बड़ा पुराना है, उन्नीस सौ सत्तानवे से काम कर रहा है। ये है, इसका नाम है BIMSTEC. कैसा कैसा स्टाइलिश सा नाम है, BIMSTEC.
BIMSTEC. हम्म।
ये है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. ये थाईलैंड में बना था उन्नीस सौ सत्तानवे में।
अच्छा, ठीक।
उन्नीस सौ सत्तानवे में तेईस साल पहले, तेईस चौबीस साल पहले BIMSTEC.
हाँ।
अच्छा, और इसके अंदर जो है, इसके अंदर है बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड, ठीक है, यानी एक इशारिया छः अरब लोग इसमें रहते हैं। बहुत BIMSTEC. लेकिन इस BIMSTEC के अंदर जो है वो इन्होंने, यानी आप ये देखें ना कि बांग्लादेश, भूटान, India, नेपाल, श्रीलंका, ये तो सार्क के मुल्क हो गए, ठीक है, पाकिस्तान इसमें नहीं है।
हम्म। नहीं है।
और दो मुल्क इन्होंने उठा लिए जनूब मशरिकी एशिया से, यानी म्यांमार और थाईलैंड, और ये BIMSTEC बना दिया। BIMSTEC का मतलब है कि जो खलीज बंगाल के गिर्द मुल्क हैं, भूटान कहां से आ गया खलीज बंगाल के गिर्द, ठीक है, नेपाल कहां से आ गया, चले वो ठीक है।
हम्म। मकसद क्या है डॉक्टर साहब इस इसका?
मकसद यह है कि सार्क के मुतबादिल एक अलग फोरम बना लिया जाए।
और उस फोरम को बनाने का मकसद ये है कि जो आ, वो जो चिकन नेक है, चिकन नेक के पार जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं इंडिया की, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, नागालैंड, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, ये वहां पर प्रोजेक्ट बनाना चाह रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। सेवन सिस्टर स्टेट्स
दो प्रोजेक्ट्स हैं, India Myanmar Thailand trilateral highway बनानी है जो कि आगे कंबोडिया, लाओस और वियतनाम तक जाएगी।
हम्म। सही।
तो दूसरा जो प्रोजेक्ट है कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट एक बिलियन का, ठीक है। अच्छा, वो जो प्रोजेक्ट है वो भी इस तरह से शुरू होता है कि वो भी Cambodia, Laos, Myanmar and Vietnam, वो भी वहीं से गुजरा है।
ठीक है सर सर एक ब्रेक।
लेकिन अब आटा भी महंगा हो गया है, चीनी भी महंगी हो गई है, घी भी महंगा हो गया है, पेट्रोल भी महंगा हो गया है।
यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी, घी, इनकी कीमतों में इजाफा। यहाँ डॉक्टर साहबा मसला ये है कि आज इस वक्त गरीब आदमी हाथ उठाकर बददुआएं दे रहा है कि कोई तो जुर्रत पैदा करो और किसी तरीके से हमें पंद्रह हज़ार में घर का चूल्हा, गरीब बच्चे के मुंह में रोटी, किसी को कोई खाने का सालन बनने की कोई गुंजाइश, किसी को बिजली का बिल देने की, पेट्रोल की कीमत अफोर्ड, लोग खुदकुशियाँ करने पे मजबूर हो रहे हैं। इतनी बदतरीन महंगाई, इस तरह का जुल्म, हुकूमत की लातल्लुकी, ये बिल्कुल नीरो चैन की बांसुरी बजा रहा है, ऊपर बैठे है और बहुत ऊपर बैठे हैं, नीचे इसको कुछ नज़र नहीं आ रहा है इस नीरो को।
ठीक,
ये जो दो ढाई महीने ये पूरी बजट से पहले और उसके इंडिकेटर्स और ये सारी बातें तो इनकी एक टोटल फ्लॉड थी, टोटल डिसीटफुल थी, बेस्ड अपॉन सरमाइजेस, किसी का हकीकत से कोई रियलिटी अब आ रही है।
ये बात ये रियलिटी बिल्कुल, हाँ जी, डेढ़ सौ रुपये बिल्कुल, और प्रीति साहब बिल्कुल बिल्कुल this is
आटा बढ़ रहा है, कितने के रुपए? डेढ़ सौ रुपए के करीब। घी बढ़ रहा है, चीनी बढ़ रहा है, सत्रह रुपए किलो चीनी बढ़ रही है। देखिए, this is the reality, now we have to face it.
इस वक्त तशवीशनाक सूरत हाल हमारी सरहदों पे है और बढ़ती चली जा रही है, इनको उसके बारे में भी कुछ नहीं पता।
सही।
उसमें बारे में भी मारिया they are totally clueless कि क्या इन्होंने करना है। कोई इनके पास पॉलिसी नहीं है, कोई इनके पास वे फॉरवर्ड नहीं है। बस इन बातें आप इनसे जितनी करा लें, वो कहते हैं ना बातों में ये काजी को भी राजी करते हैं, लेकिन बाकी खैर खैरियत है कर रहे हैं।
चले इस पे इस पे शुक्र करें, वो ये नहीं कह रहे कि अमेरिका से आटा कंपेयर कर लें, हम सस्ता बेच रहे हैं आटा, अमेरिका वालों को यहाँ आना चाहिए।
बात यह है कि देखिए ये पाकिस्तान बिल्कुल बिल्कुल कर लें। आप मुझे ये बताएं कि अपनी ज़िंदगी में अपनी काफ़ी मेरी उम्र हो गई है, मैंने ये नहीं देखा कि दो किलो चीनी के लिए या किलो चीनी के लिए आप लोगों को कतारों में खड़ा करें, वो भी रमज़ान शरीफ के महीने में, तपती दोपहरों में खड़ा करें।
तो सस्ता है इसलिए लोग कतारों में लगे हैं यार, कोई ज़बरदस्ती क्या, उनको मार्केट से महंगा मिलता है,
देखिए बात मत देखिए, आप ये सस्ते के नहीं, वो मजबूरी से लोग खड़े होते हैं सदाकत अवैसी साहब, सस्ते के लिए नहीं खड़े होते, मजबूरी से खड़े होते हैं।
वो तो उनको सस्ता मिलता है इसलिए खड़े होते हैं ना। कोई दुकानों पे चीनी बंद तो नहीं होगी,
इसलिए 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 देखिए मेरी बात कंप्लीट होने दे।
चले मैं जरा मुझे क्विकली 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 जी
जो वो मजबूरी से खड़े होते हैं, ये लोगों की गुर्बत का आप लोग मजाक उड़ाते हैं जब आप ये कहते हैं कि
तो हुकूमत फैसिलिटेट कर रही है ना,
जी जी हुकूमत फैसिलिटी
जो है लोगों को हम सस्ती चीनी दे रहे हैं, और उसके अलावा फिर आपने अंगूठों पे निशान लगाए उनके दूसरी
ज्यादा लोग आके वहां ले रहे।
हाँ
दो किलो चीनी
रुबीना मेरी
चले मैं जरा
वो क्या चीज है कि उसके लिए आप लोगों दो दो घंटे खड़ा करें, लोगों को गर्मी में खड़ा करें और फिर
बहन, इसलिए कि मार्केट में और यूटिलिटी स्टोर में फर्क है, ये नहीं कि दुकानों पे
अल्लाह, अच्छा मैं जरा
उसके ऊपर आप फख्र
चीनी नहीं मिल रही।
मैं जरा मैं जरा
आप एक अच्छी बात को भी
करें कि हमने बड़ा
मैं
बुरा बना
अच्छा काम किया।
मैं जरा
के पेश कर रही हैं,
शर्म आनी
मलिक साहब से फाइनल
ऑपोजिशन करें लेकिन
चाहिए आप लोगों को।
मैं ज़रा
लफ्ज
का खौफ तो करे ना।
फाइनल
इस्तेमाल करना चाह रही थी,
एक लोगों को
मैं ज़रा फाइनल
लेकिन
फैसिलिटेट किया हुआ आप उनको भी
comment
कोई शर्म का एहसास होना चाहिए।
नेगेटिव बता रही हैं।
मैं।
दरअसल झूठ का ना सर होता है ना पैर। बजट पर तमाम ऐलानात, बयानात, बल्कि पूरे का पूरा बजट ही एक झूठ का पलंदा था। और अब भी मईशत आईएमएफ के कहने पर चलाई जा रही है। ये पेट्रोल और दीगर अशिया की चीज़ों की कीमतें बढ़ाकर हुकूमत ने अवाम को आईएमएफ की जानिब से ईद से पहले ईदी दे दी। सच तो ये है कि पाकिस्तान बनने के बाद से पेट्रोल आज तक इतना महंगा नहीं हुआ जितना आज हो गया। ये भी इसी हुकूमत का क्रेडिट है। सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत ही नहीं, एलपीजी की कीमत में भी पाँच रुपये का इजाफा कर दिया गया। इसके बाद सरकारी कीमत एक सौ साठ रुपये फ़ी किलो से तजावुज़ कर गई। सबसे ज़्यादा मुशीर और वज़ीर वज़ीर ख़जाना तो इस हुकूमत के पास है ना, वो बेहतर बता सकते हैं कि पेट्रोल और एलपीजी की कीमत बढ़े तो आम आदमी को फ़र्क पड़ता है कि नहीं। अभी जो ईद पर परदेसियों ने अपने घर को जाना है, इनको इसका कितना खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और सिर्फ पेट्रोल महंगा होने से महंगाई का एक नया रेला आएगा और वो किस किस को मुतासर करेगा, अंदाज़ा लगाना तो मुश्किल नहीं है ना। लिहाजा ये जो बाकी बचे कुछ अठारह बीस करोड़ अवाम आम आदमी है, इनका अल्लाह ही मालिक है। इनकी गधा गाड़ियों को पेट्रोल चाहिए भी नहीं होता। चीनी फ़ी किलो कीमत सत्रह रुपये इजाफा। अब यूटिलिटी स्टोर पे चीनी तकरीबन पचासी रुपये किलो दस्तियाब होगी। बीस रुपये किलो आटे का थैला मज़ीद यानी डेढ़ सौ रुपये महंगा कर दिया गया। यूं बीस किलो का आटा नौ सौ पचास रुपये का हो गया। घी की कीमतों में भी नब्बे रुपये इजाफा कर दिया गया और एक किलो घी का पैकेट अब एक सौ सत्तर की बजाय दो सौ साठ रुपये फ़ी किलो में दस्तियाब होगा। ये सबको मालूम है कि यूटिलिटी स्टोर पे गरीब और सफ़ेद पोश बंदा जाता है ना, उससे तो अंदाज़ा लगा ले कि हुकूमत को गरीबों की कितनी फ़िक्र है।
पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जो अपने दुखों से दुखी नहीं है, मगर दूसरों की खुशियों से दुखी है। और इसका उदाहरण आपने देख लिया किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया भारत के BIMSTEC प्रोजेक्ट से चिढ़ गई है और वो कह रही है किस तरीके से ये चाइना को घेरने की तैयारी कर रहा है भारत। इससे पता चल जाता है घर में तो दाने हैं नहीं खाने के लिए और दूसरों के देशों में टांग अड़ा रहा है पाकिस्तान। अफगानिस्तान में बुरी तरह फंस चुका है, चारों तरफ से पाकिस्तान में लाशें आ रही, फिर भी पाकिस्तान को समझ नहीं आ रही। पूरी दुनिया का चौधरी बनना चाहता है पाकिस्तान, मगर उसमें कुछ काबिलियत भी तो हो। घर में लोग दो वक्त की रोटी के लिए भूखे मर रहे हैं, चारों तरफ महंगाई का दौर चल पड़ा है, लोगों के पास ना बिजली, पानी, शिक्षा, किसी तरीके की कोई सुविधा नहीं है। उसके बाद भी ये BIMSTEC पे बातें कर रहे हैं, अमेरिका के प्रोजेक्ट पे बातें कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहा है। इससे पता चलता है कितने सपनों की दुनिया में रहते हैं, असलियत से तो इनका दूर दूर तक कोई वास्ता ही नहीं है। और आगे जाके पाकिस्तान अगर ऐसे ही चलता रहा तो इनके देश बिल्कुल ही सोमाली से भी बदतर स्थिति में पहुंच जाएगा। और आगे देखिए फ्रेंड, पाकिस्तान के साथ क्या होगा। जय हिंद, धन्यवाद।